हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज हम आपके लिए लेका रहा हैं टू कोलर का बहुत ही प्यारा बहुत ही खुबसूरत और बहुत ही उनीक साथ स्वेटर डिजाइन पाइटन फ्रेंड्स यह केवल टू के मर्टिपल बनेगा प्लस जो है टू फंदा इस्ट्रा लेंगे तो आप पर डिजाइन अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा यहां पर टोटल हमने 22 फंदे लिए हुए हैं और यह जो है को डिजाइन 6 रो की डिजाइन है तो बहुत ईजी सा डिजाइन पाइटन लेकर आया है फ्रेंड्स तो चलिए स्टार्ट करते हैं रॉडर्णे के बाद फ्रेंड्स यहां पर देखिए फ्रॉट फंदा स्लिप करके और पूरी शिर्णाय को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है 2 यह रोवन है राइट साइड है इसको इस तरीके से सीधा मुनते हुए कंप्लीट करेंगे फ्रेंडस आप से सारे लेटेस्ट डिजाइन मिल जाएंगे तो आप उसे भी जाकर देख सकते हैं तो फ्रेंट से वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा लेकिन फूल वाच वीडियो जरूर कीजिएगा तो देखिए हमारा फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है शेकेंड रो है बाग्साइड तो देखिए यहां पर हम फ़र्स्ट फंता स्लिप कर लेते है और दागे को पीछे ले जाएंगे अब देखिए वन फंता हमें बुन्ना है वन स्लिप कर लेना है अब यहां देखिए वन बुनना है वन स्लिप कर लेना है दागा पीछे ही रहेगा देखिए वन बुनाई करेंगे वन स्लिप करेंगे वन फंदा बुनेंगे वन स्लिप करेंगे वन फंदा बुनेंगे वन स्लिप करेंगे इसी तरीके से आपको second row जो है बुनाई करना है one फंदा बुनना है one slip कर लेना है one फंदा बुनाई करना है one slip कर लेना और धागा आगे ला करके यह side का रिष्टी चे इसको हम उल्टा बुनेंगे तो फ्रेंट देखिए second row आपका complete हो गया है अब हमारा यहां पर जो है third row है और right side है तो देखिए यहां पर हम क्या करेंगे first फंदा यह slip कर लेंगे और यहां पर लेंगे जाली वाला फंदा और यह देखिए यहां पर इसे हम two का one करेंगे जाली वाला फंदा लेंगे और यह two का one करेंगे यहां पर यह जाली वाला फंदा लेंगे यहां पर हम two का one करेंगे जाली वाला फन्दा लेंगे, टू का बन करेंगे, इस तरिके से देखें, फ्रेंट्स कितना प्यारा सा डिजाइन बन करा रहा है, जाली लेंगे और ये टू का बन करेंगे, जाली लेंगे टू का वन करेंगे इसी तरीके से आपको पूरी रो कम्प्लीट करना है बहुत ही इजी डिजाइन है फ्रेंट देखे इस तरीके से आपको थर्ड रो को कम्प्लीट करना है देखे जाली लेना है टू का वन करना है और इस साइड का एड़िष्टी छे इसको हम सीधा पूलेंगे तो फ्रेंट देखिए हमारा ये डिजाइन पाटन का थार्ड रो कंप्लीट हो गया फोर रो है बैक साइड है पूरी रो को हमें देखिए उल्टा-उल्टा बुन करके इस तरीके से तयार करना है देखिए फ़र्ष्ट फंदा हम स्लिप कर देते हैं आप सनली है इसके बाद पूरी श्लाइक को ऐसे उल्टा बुनते हुए फ्रेंट्स कंप्लीट करना है आप से एक बार दिल से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को फ्रेंट्स आप जरूर सस्क्राइब कर लिजेगा क्यूंकि हम डेली आपके लिए एक बहुत ही इजी और प्यारी सी डिजाइन लेकर आते रहते हैं जिससे आप इस भाग दोड़ भरे समय में बहुत ही इजली बना सके तो आप जो है हमसे जुड़े रहने के लिए मारे चैनल को जरूर आप सस्क्राइब कर लिजेगा को तो देखिए फ्रेंट से हमारा खोल रो थोंप्रीट हो घया है अब इंअप ठहुत में देखिये यहां पर हमने अपना सेकट्ध कलर्र जो है आइड़ कर लिए यहां पर हम कि यह सेकन् ऄरे एक अनलट लगा देजी नट लगाने के बाद इस तरीके से हां यहाँ पर लेते आएगे और फिर यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम यह पूरी रोको हमें अपने सेकेंड कलर से ऐसे सीधा बुंते हुए कम्प्लीट करना है देखिए इस तरीके से हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे और इस रोको हमें ऐसे कम्प्लीट कर लेंगे इस तरीके से तो देखिए हमारा यह फिफ्थ रोक कम्प्लीट हो गया अब हमारा यह जिक्ष्ड रोक है बैक साइड है अब यहाँ देखिए हमें क्या करना है फ़र्श पंदा हम स्लिप करेंगे और धागे को पीछे ले जाएंगे पूरी चलाइको हम यह सिधा सिधा बुनाई करना है देखे इसे हम इस तरीके से पूरी स्लाइकवाई से सिधा बुनते हुए कम्प्लीट करेंगे यह लास्ट का आयड इस्टी छे इसको हम उल्टा बुनेंगे तो फ्रेंट देखिए हमारा डिजाइन पैटन का यह सिक्स रो कम्प्लीट हो गया है अब यही आपको वन्स लेके इसको आप लेंगे और यह सिधा बुनते हुए कम्प्लीट करेंगे फिर शेकेंड रो ऐसे करके जैसे हमने वन्स लेके शीक्स रो बनाया था ना इसी तरीके से आपको रिपीट करते जाना है तो देखे फ्रेंट्स यहां पर हमने एक डिजाइन और बना लिये और यह देखे यहां पर इसी तरीके से फ्रेंट्स यह डिजाइन बनती जाएगी कितनी प्यारी और खुबशूरस सी डिजाइन है इसी तरीके से आप बनाएए आपको बहुत ही प्यारी सी डिजाइन बन तो फ्रेंट्स अगर आपको ये पूरी डिजाइन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल को भी तक हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेजेगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्य बाद मिलते हैं नेश्टी जैंक झाईल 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 जयन